दोस्तों वल्कम बैंक टुदीवेद ब्लॉग तो कैसे आप लोग आसा करता हों कि बढ़िये ही होंगे तो अभी का दा क्या सीन हैं दोस्तों देखिए व्यू मैं कहा हूं अभी अपना मंदिर में हूं तो आज का जो ब्लॉग है वो मंदिर से स्टाट कर रहा हूं तो यही सीन है कि अभी हम लोग जाएंगे आज थोड़ा केला बाड़ी तरफ है ना एंड उधर एक मंदीर है मनो कामना दिवी तो उधर ही जा करके थोड़ा बहुत पूजा पाठ करना फुल फैमली जो की टोटो है बाहर टोटो में जा रहे हम लोग क्योंकि बाइक में तो ह होगा नहीं एंड इधर से मैं ब्लॉक चालू करूं कि कि गर्मी था तो थोड़ा बाहर में हीट लग रहा था तो यह यह चलते हैं एंड हो सकता तो शायद में उल्टा घर भी जाएंगे तो आप लोग कनेक्टेट रही है और यह रहा अपना टोटो इसी में जाना है हम लो स्टार और यह हम लोगों का ड्राइबर टोटो ड्राइबर तो यह गाउं का ही गरी है तो चलते हैं तो चलते हैं खेला बाड़ी तो अब मैं जाओंगा बाइक में एंड यह लोग जाएंगे यह चलते हैं मैं बाइक में बैटूंगा तो कमफोटेबल हम जोन्हें पूंदटर यह रहा स्पीमिन जो कि केलावाड़ी का रोड है फिलाल मैं बाइक में हूँ और मेरे साथ मेरी अभी रोड तो पुरा खाली है तो बहुत हम लोग भाई सारे तो चलते हैं फिर आप लोगों से मिलता हूँ एक ये बार अब मंदिर में क्योंकि अब रोड भी आगे सामने से खड़ा भी है अब फाइनली आचुके हैं ये रहा मनोकामना देवी मंदिर जो की काली बाडी देवी अस्थान मा भी फरस्ट टाइम आ रहा हूँ इदर अपना टोटो अभी तक आया नहीं लोग और रास्ता बहुत ही कंप्लिकेटेड था मतलब थोड़ा तफ था कोपरो तो थाने मेरे पास कोपरो यूज नहीं करता हूं तो फोन से सुट आउट करना थोड़ा प्राब्लम होता तो चलते हैं वीतर फिर आपको दिखाता अच्छा ये ग्रीनेरी ग्रीनेरी है चारोतरफ तो फितर आच्चुके है एंड ये देखिए ती वारी बाबा के लिए एक लाइक यूज दिखिए सुपाडी का पेड़ इदर वे सुपाडी का पेड़ ये हर्याली है ये से रहा आइफिक जगह पे बना हुए तो चलते है बीतर और दिखते हैं दर्शन कैसा होता है कि अधर सामने आप देख सकते हैं यह वाला गाच तो यह है मनो कामना देगी जो कि कियलाबाडी में पड़ता है इधर है मन्दीर चलते हैं मन्दीर का भी देखते हैं यह है मन्दीर अड़ी यह मेरी भाण जी यह मन्दीर जैमा काली जैमा गोरी मंदिर जो कि अभी ताला मारा हुए है तो हम लग थोरा फोनीतादी करके बुलाते हैं बंडी जी लोगों को देखते हैं क्या सीन होता है अच्छा यह मंदिर इधर हर्याली बहुत है दोस्तों यहां कुछ लिखा हुआ है एंड फ्लोर मेंट बाइ आर्मी नंबर इतना रेफरेंस राम चेत्री गौर्खा रेजिमेंट आर्मी नंबर सी पहलक्ष मन चेत्री राजपुत रेजिमेंट होम अड्रेस तो यह इसका क्या मतलब हुआ दोस्तों देखे मैं बताता हू पहले तो मैं बता रहूँ कि यहां का सिस्टम क्या है मतलब यह प्राइवेट जगह पर है तो यह बना हुआ है आप आ सकते हैं सिस्टम में यहां का खुलने का एक टाइमिंग होता है तो यह लोगों ने मिल करके बनाया और यहां पर क्या लिखा हुआ तो यह पैंट लिख को मतलब यह जो फ्लोर इत्यादी इसको करवाया तो धर्म की चीज़े करवाना चाहिए एंड रेगिया बाद यहां मंदिर का कभी मंदिर नहीं खुलेगा क्योंकि हम लोग लेट आए हुए हैं तो सायद सिस्टम है एंड देखियो मनोकामना देवी कहने का मतलब है क्या है कि आप आओ विश्वास होता है धर्म तो एक विश्वास की चीज़े पूजा पाठ है ना ऐसा तो सारे भगवान सारे जगह तो एक ही है बट थोड़ा बहुत विश्वास का चीज़े और भगवान का सब कुछ मतलब विश्वास एक ही होता है सब विश्वास की चीज़ होती तो लोग आते हैं जाते हैं अपना धर्म है विश्वास की चीजे पुजा पाठ करते रखना चाहिए आस्था की चीजे और थोड़ा बस्ती इलाका में हैं इसी लिए मतलब अभी अरवन टाइप का दिखाए तो थोड़ा बहुत टाइम लगेगा और यह रेजिस्टर मंदीर थोड़ा परिक्रमा कर लेते हैं और यह देखिया मंदीर का रेजिस्ट्रेशन नमबर तो सब कुछ से मंदीर का रेजिस्ट्रेशन है बदा बदान सब्टाप लुछ सुन मखशन में में लोड़ तो साच परिवथ युछ सल्दोर सक्षट विए traits बता इन Friends यपन टे शोपना हो पूराक रहा भाष है घशाओ व समस्का टुपच्ट है आई कोशी और मैं रहाओ पढ़नाम करें बगवान के पढ़नाम करें अब इसको देखिए इसमें भी दर्शन कर लिया अब चलते हैं घर बाई बाई तो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं घर एंड मालोग सभी कोई जो है वो लोग वहां पर है प्लास बड़ी में ममी और पापा की कि आज मामा जी आये कल आये थे मामा जी मामा जी भी चले जाएंगे मामा जी तो सिलोंग रहते तो यही था आज का सीन हम लोग फुल फैमल को हम लोग आ गए गार मैंने ड्रेस भी चेंज कर लिए खाना भी खाले गा हुए अब अपना जो डेली वर खे वो करूंगा आज का यही था अगर आप लोग इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन जो है वहां पर रेड कलर के बगल में उसक